हेलो एवरीवन, चलो आज हम केक बनाते हैं। क्रिसमस स्पेशल केक घर में कैसे आप जल्दी से बना सकते हैं उसका रेसिपी देख लेते हैं। तो घर में हम सबका ही biscuits रहता है अवेलेबल, तो वही biscuit से आज हम केक बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे झटपट से टेस्टी टेस्टी केक बनाते हैं biscuit से। तो उसके लिए हमें चाहिए कुछ biscuits, मारी biscuits या अरारोट biscuits, सिंपल जो हम चाय के साथ पीते हैं वही biscuits. एंड वही biscuit से आप बहुत डिलीशियस केक बना सकते हो, बहुत ही टेस्टी एंड सॉफ्ट केक आप बन के रेडी कर सकते हो। तो उसके लिए देखिए आप, मैंने यहाँ पे 10 biscuits ली है, ब्रिटानिया अरारोट थिन biscuits ली है और इस biscuits को मैंने डस्ट कर ली है। देख सकते हो आप यहाँ पे थोड़ा बहुत फाइन कर सकते हो। और चाहिए चीनी, तो एक कटोरी चीनी और एक कप चीनी आप डस्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने चीनी को डस्ट फॉर्म में कर लिया है। अभी क्या करना है, एक बर्तन में एक अंडे को फेंट लेना है। तो अंडे को मैंने यहाँ पे तोड़ लिया है और अंडे में एक चम्मच वैनिला एसेंस डाल दी है और इसे अच्छे से फेंट ली है। अभी यहाँ पे आपको एक बात ध्यान देना चाहिए, जो जो चीज़ आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो वो सब रूम टेम्परेचर में होना चाहिए। अब इस मिक्सचर में ऐड करें 5 to 6 tablespoon of oil. ये एकदम कॉमन सा साधारण सा जो वेजिटेबल ऑयल है वही मैंने डाला है। आप यहाँ पे बटर भी यूज़ कर सकते हो। अभी डाल दीजिए जो चीनी डस्ट करके रखा हुआ था वो चीनी सब इसमें डाल दे के अच्छे से चीनी को अंडे से मिला लीजिए। एक भी चीनी का लंप ना रहे और ध्यान दे कि चीनी सब इसमें घुल मिल के एक साथ मिल जाए। ऐसा करके आपको इसे फेंटना है।
Okay, now let's hop some more. <laughs> Attention crew, this is your baker speaking. The airplanes are
अब देखिए यहाँ पे अच्छे से फेंट लिया है। तो अब वो biscuit का जो डस्ट हमने पहले रेडी करके रखा था वो आप डाल दीजिए। तो डालने के बाद इसमें अभी ऐड करें half teaspoon of baking powder. अब धीरे धीरे करके इस मिक्सचर को एक साथ बाइंड कर ले। तो ये जो मिक्सचर होगा ये इसका कंसिस्टेंसी थोड़ा फ्लोई नहीं होगा, तो थोड़ा डार्क कंसिस्टेंसी इसका आएगा, थोड़ा टाइट कंसिस्टेंसी आएगा, वो आपको ध्यान रखना है।
क्योंकि इसका जो नेचर है वो काइंड ऑफ फ्लोई नहीं आएगा। तो अब जब fruitcake बनाना है तो इसमें फ्रूट तो डालना ही है, तो इसके लिए मैंने पहले से ही थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स, किशमिश और मेरे पास कुछ टूटी फ्रूटी था तो कुछ टूटी फ्रूटी धो के अच्छे से मैंने रख दिया है। और जो ड्राई फ्रूट्स है उस ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से काट के इसमें मिला दी है। थोड़ा tutti frutti and dry fruits को अच्छे से क्रश करके इसमें डाल दें। हाँ, तो ध्यान रखें एक पिंच ऑफ सॉल्ट भी इसमें ऐड करना है। तो पिंच ऑफ सॉल्ट भी ऐड करें एंड ड्राई फ्रूट्स को भी ऐड करें। ऐड करके अच्छे से इसको मिला लें। मिला लेने के बाद आपको मोल्ड पे डालना है। तो मैंने आज यहाँ पे मोल्ड तो वैसा कुछ नहीं यूज़ किया है, आज मैंने यहाँ पे छोटा छोटा muffins ट्रे यूज़ किया है। तो muffins ट्रे को मैंने पहले से ही ग्रीस करके रखा हुआ है। तो ग्रीस किया हुआ जो siliconmould है मेरे पास, तो उसी siliconmould पे मैं इस मिक्सचर को अभी ऐड करूँगी। तो उससे पहले यहाँ पे थोड़ा सा मैंने सिनेमन पाउडर और गरम मसाला पाउडर जो भी आपके पास है वो आप यूज़ कर सकते हो। इससे स्मेल बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और टेस्ट भी बढ़िया आता है। तो इसे थोड़ा सा मिला के आप थोड़ा सा स्टैंडिंग टाइम दीजिए, रेस्टिंग टाइम दीजिए 5 मिनट। फिर ये जो मिक्सचर है इस मिक्सचर को आप ग्रीस किया हुआ मोल्ड पे डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पे छोटा छोटा muffins जो ट्रे होता है और muffins जो मोल्ड होता है मैंने उसी से यूज़ किया है, उसको यूज़ किया है। आप इसको जो नॉर्मल सा हमारा केक मोल्ड होता है उसमें डालकर भी बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने आज OTG use किए हैं। तो उससे पहले OTG के अंदर देने से पहले OTG को प्री हीट कर ले 20 मिनट्स तक, 180 डिग्री पे आप प्री हीट कर ले 15 टू 20 मिनट्स तक। फिर इसको OTG में डाल दें करीब 30 मिनट्स के लिए। देखिए अब मेरा मोल्ड रेडी है ओवन में जाने के लिए। तो मोल्ड को आप हाफ ही भरें क्योंकि वो फूलता है। तो देखिए आफ्टर बेकिंग मेरा केक एकदम रेडी है और देखने में इतना सुंदर आया है, इतना सुंदर लग रहा है। आप चेक भी कर सकते हो, फोर्क को उसमें डाल के आप चेक कर सकते हो। देखिए फोर्क मेरा एकदम क्लीन आया है, तो मेरा केक एकदम से रेडी है। एक गीला टॉवल लेके, कॉटन का टॉवल लेके आप केक के ऊपर डाल दीजिए, तो उससे क्या होगा, ऊपर का जो पार्ट है वो एकदम सॉफ्ट रहेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कीजिए please please please, and like कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए। And thanks for watching.